अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आपको बस बताएंगे प्याज की फ़सल में आप ये देख रहे होंगे इनके ऊपर Thrips का बहुत ही ज़्यादा अटैक हो चुका है। हम आपको थोड़ा करीब से दिखाएंगे। इनका देखो कलर भी चेंज हो चुका है और इनके अंदर भी बहुत ज़्यादा अटैक है। ये देखें, शायद आपको कैमरा सही दिखा पाए। इनके ऊपर हैवी अटैक हो गया है। अब ये इंजरी लेवल तक पहुंच गई है बात। अब इनको इनको इनका ये हुआ है कि इनके ऊपर स्प्रे जो है बहुत लेट हुआ है। जो इनको पहले स्प्रे करना चाहिए था, टाइम पे करना चाहिए था, जो नहीं हुआ है। अब ये सारे मुरझाए हुए हैं, आपको नज़र आ रहे होंगे, ये बहुत बड़ी तादाद में हैं, लेकिन ये सारे मुरझा चुके हैं क्योंकि इनके ऊपर टाइम पे स्प्रे नहीं हुआ। अगर टाइम पे स्प्रे हो जाता तो ये सिचुएशन नहीं होती। अब ये है कि इनके ऊपर एक स्प्रे आज हुआ है तो चार दिन के बाद फिर से स्प्रे हो। और स्प्रे का जो तरीका है बेस्ट और तरीका ये है कि यूँ स्प्रे करना चाहिए इनके ऊपर। और जो हमारे फार्मर्स हैं वो स्प्रे क्या करते हैं, यूँ करवाते हैं इनके ऊपर, ऐसे इस तरह से। इस तरह से क्या होता है, अभी ऐसे हो गया ना तो फिर दूसरा जो हमारा एक पौधा अगर रह गया तो उनके ऊपर फिर से अटैक हो जाएगा। इसी तरह इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा अटैक फिर ज़्यादा हो जाता है। लेकिन अभी इस फसल के ऊपर आप हालत देख रहे होंगे, सारे जो हमारे ये प्याज की फसल है इनके ऊपर मुरझाई हुई है सारी, क्योंकि इनके ऊपर हैवी अटैक हो गया है। अब इनके ऊपर आपने स्प्रे करना है कौन सा, परफेलो फास और लिमडा, लिमडा जो स्प्रे वो आपने इनके ऊपर करना है। तो वो भी रिपीट में चार से पाँच दिन के बाद दोबारा स्प्रे करना है। इसी तरह दो तीन बार अगर आप स्प्रे करेंगे फिर जाके ये कंट्रोल होगा। लेकिन ये अभी इंजरी लेवल तक तो पहुंच चुका है क्योंकि इनकी इनके इनके ऊपर टाइम पे स्प्रे नहीं हुआ। अगर टाइम पे स्प्रे हो जाता तो ये इतना आगे नहीं जाता। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और इस चैनल को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें।